परम आदरणीय प्रधानमंत्री जी, भारत सरकार के वरिष्ठ मंत्री आदरणीय नितिन गडकरी जी, रविशंकर प्रसाद जी, प्रकाश जावड़ेकर जी, पीयूष गोयल जी, हंसराज अहीर जी, रामदास आठवले जी, मंच पर उपस्थित हमारे मंत्रिमंडल में सहयोगी चंद्रशेखर बावनकुळे जी, गिरीश महाजन जी, प्रकाश मेहता जी, महापौर नंदाताई जिचकार, सांसद कृपाल तुमाने, यहाँ उपस्थित सभी मान्यवर अतिथिगण, बहनों और भाइयों, मैं सबसे पहले भारत रत्न डॉक्टर बाबा साहेब आम्बेडकर जी के इस जयंती पर उन्हें अभिवादन करता हूं और माननीय प्रधानमंत्री जी का बहुत बहुत आभार व्यक्त करता हूं कि पिछले पैंसठ सालों में डॉक्टर बाबा साहेब आम्बेडकर जी के चिंतन पर चर्चाएं बहुत हुई, उनके आर्थिक चिंतन को कई बार सराहा गया, लेकिन डॉक्टर बाबा साहेब आम्बेडकर जी के आर्थिक चिंतन को अपनी कृति में यथार्थ में लाने का कार्य अगर इस देश में किसी ने किया होगा तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने किया, और इसलिए मैं उनका बहुत बहुत आभार व्यक्त करना चाहता हूं। आज जिस प्रकार से डॉक्टर बाबा साहेब आम्बेडकर जी के चिंतन पर आधारित, चाहे वो डिजिटल पेमेंट सिस्टम हो, गरीबों को अधिकारिता देना हो, डिमोनेटाइजेशन हो, एक एक निर्णय के माध्यम से ये देश गरीबों के कल्याण का एजेंडा लेकर, और केवल कल्याण का मतलब कल्याणकारी योजनाएं नहीं, तो उनको अधिकार देकर, सशक्त बनाकर, शक्तिमान बनाकर देश की मुख्य धारा में लाने का काम जिस प्रकार से आज हो रहा है, मैं ऐसा मानता हूं कि अपने आप में एक बड़ा ही अद्भुत कार्य आज भारत देश में होता हुआ हमको दिखाई देता है। और आज जिस भीम आधार की हमने शुरुआत की, प्रधानमंत्री जी की संकल्पना से जो भीम आधार आज शुरू हो रहा है, मैं ऐसा मानता हूं देश में ही नहीं पूरी दुनिया में ये सबसे बड़ा गेम चेंजर होगा। और जिस प्रकार से इससे आर्थिक समावेशन, आर्थिक अधिकारिता और जिस प्रकार से ट्रांसपेरेंसी इस एक ऐप से, इस भीम आधार से आएगी, मैं ऐसा मानता हूं कि देश में एक बहुत बड़ा आर्थिक परिवर्तन आज हो रहा है और वो गरीबों के लिए हो रहा है। और आज 100 दिन तक जो डिजी धन का एक उपक्रम यहां पर हुआ, आज उसका समापन हुआ और कई लोगों को हमने पुरस्कार दिया, लेकिन मैं ऐसा मानता हूं कि आज उसका समापन नहीं हुआ है। तो आज केंद्र सरकार ने सारी व्यवस्थाओं को खड़ा करके जिस प्रकार से रिले रेस में बैटन दिया जाता है, उस प्रकार से अब ये बैटन राज्य सरकारों को सौंप दिया है और अब ये राज्यों की अपनी जिम्मेदारी होगी कि इतना बड़ा इंफ्रास्ट्रक्चर तैयार हुआ, इसको जन जन तक हम ले जाएं। आदरणीय प्रधानमंत्री जी, मैं आपको आश्वस्त करना चाहता हूं, आज ही हमने इस नागपुर जिले में 100 गांवों में आज ही ये जो भीम आधार का मशीन है वो हमने दिया है और आज ही उसका ट्रांजैक्शन 100 गांवों में हम शुरू करेंगे। साथ में 10,000 पॉस मशीन्स ये हमने ग्राम पंचायतों तक पहुंचाई है और आने वाले एक महीने में 14 अप्रैल से 14 मई तक इस एक महीने में Maharashtra की सारी ग्राम पंचायतों में आधार एनेबल्ड पॉस मशीन पहुंचेगी, उसका ट्रांजैक्शन हम करेंगे। और इतना ही नहीं तो हमने यह तय किया है कि कम से कम एक लक्ष्य रख के Maharashtra में 10 करोड़ ट्रांजैक्शंस हो, इसके लिए हम लोग पूरी की पूरी व्यवस्था को खड़ी करेंगे। और मैं ऐसा मानता हूं इससे बहुत बड़ी अधिकारिता आज हमारे गरीबों को, हमारे किसानों को, हमारे खेती में काम करने वाले मजदूरों को इसके माध्यम से हम लोग निश्चित रूप से दे पाएंगे। और मैं साथ ही में रविशंकर प्रसाद जी का भी आभार व्यक्त करता हूं। उन्होंने आज हमको इंक्यूबेशन सेंटर यहां पर दिया है, लेकिन उसके साथ-साथ मैं उनको ये भी बताना चाहता हूं कि आदरणीय मोदी जी के नेतृत्व में आपने जो भारत नेट शुरू किया, 15 मई या मई के अंत तक Maharashtra की 29,000 ग्राम पंचायतों में से 15,000 ग्राम पंचायतें डिजिटल होगी, उस तक हम फाइबर पहुंचा देंगे और पूरी की पूरी वहां पर व्यवस्था। आज ये सारी इलेक्ट्रॉनिक पेमेंट की जो व्यवस्थाएं है, सारी जो व्यवस्थाओं को बैकबोन इंफ्रास्ट्रक्चर चाहिए, ये इंफ्रास्ट्रक्चर हम पहुंचाएंगे। और हमने ये तय किया है कि दिसंबर 2018 तक Maharashtra की हर गांव में हम लोग फाइबर पहुंचाएंगे। भारत नेट के तहत हमने महानेट का कार्यक्रम शुरू किया है, जो हर गांव तक फाइबर निश्चित रूप से पहुंचाएगा। और एक प्रकार से ये जो एक डिजिटल मिशन आदरणीय प्रधानमंत्री जी ने दिया है, जो भारत को बदल सकता है और केवल 3 सालों में, 5 सालों में भारत को विकसित कर सकता है, उस मिशन में Maharashtra निश्चित रूप से अग्रसर होगा, ये मैं कहना चाहता हूं।
आज के इस मौके पर मैं प्रधानमंत्री जी का इसलिए भी आभार व्यक्त करना चाहता हूं कि आपने इतने बड़े तीन शिक्षा संस्थान नागपुर को दिए। हमारे आदरणीय गडकरी जी सातत्य से यह प्रयास कर रहे थे कि नागपुर का चेहरा हम बदले, इस नागपुर को एक औद्योगिक नगरी बनाए। लेकिन कोई भी नगरी तभी औद्योगिक नगरी बनती है जब वहां पर अच्छी शिक्षा संस्थाएं होती है, जब वहां पर हम लोग ह्यूमन रिसोर्स, मानव संसाधन तैयार कर सकते हैं। और आज नितिन जी और मैं और हमारे सारे नागपुर वासी आपको बहुत बहुत धन्यवाद देते हैं कि आपने नागपुर को मानव संसाधन का हब बनाने की ओर इतना बड़ा कदम यहां पर लिया है, जिससे नागपुर का निश्चित रूप से चित्र बदलेगा। आज इस बात की भी खुशी है कि हम लोग प्रधानमंत्री आवास योजना के तहत 21 शहरों में बयालीस हजार घरों की निर्मित की शुरुआत कर रहे हैं और वो सारे के सारे 21 शहर आज इस प्रोग्राम के साथ जुड़े हुए हैं, इस प्रोग्राम को देख रहे हैं। और प्रधानमंत्री जी, मैं आपको आश्वस्त करना चाहता हूं, हमारा लक्ष्य बहुत बड़ा है और इसलिए बयालीस हजार से हम बिल्कुल सेटिस्फाइड नहीं है। और आपको तो हम जानते हैं, आप तो कतई सेटिस्फाइड नहीं होंगे, लेकिन मैं आपको आश्वस्त करना चाहता हूं कि आने वाले हर तीन महीने में हम लोग घरों की संख्या बढ़ाते जाएंगे और Maharashtra को जो हमारा प्रधानमंत्री आवास योजना का लक्ष्य है उससे भी परे हम निश्चित रूप से ले जाएंगे। आज उसकी शुरुआत हमने की है, इसको तेजी देंगे। साथ ही में हमारे गांव में हमने ढाई लाख मकानों का निर्माण शुरू कर दिया है और मुझे इस बात की खुशी है कि पिछले दस वर्षों का Maharashtra का रिकॉर्ड आप निकाले तो दस वर्षों में भी Maharashtra के ग्रामीण भागों में ढाई लाख घरों की निर्मित नहीं हुई, उतनी निर्मित एक साल में हमने शुरू की है। और मैं विश्वास के साथ कहता हूं कि 2019 का हमने लक्ष्य रखा है जब Maharashtra के ग्रामीण भागों में रहने वाले सारे गरीबों को हम लोग मकान देंगे। पहले फेज में जितने हमारे शेड्यूल कास्ट है, शेड्यूल ट्राइब है, उनको देंगे, ओबीसी को देंगे और सारे लोगों को हम लोग मकान मुहैया कराएंगे। आपने जो प्रधानमंत्री आवास योजना शुरू की है, जो सपना आपने देखा है, उसको पूरा करने का प्रयास Maharashtra निश्चित रूप से करेगा। मैं आपका आभार व्यक्त करता हूं। आज नागपुर के कोराड़ी में सुपर क्रिटिकल टेक्नोलॉजी का पावर प्लांट हमने शुरू किया है। ये जो तीन यूनिट हमने शुरू किए हैं, हमारी सारी सब क्रिटिकल टेक्नोलॉजी को हम लोग धीरे-धीरे फेज आउट करना चाहते हैं। जो प्रदूषण आज बिजली से तैयार होता है, उस प्रदूषण को हम मिनिमाइज करना चाहते हैं, निम्नतम स्तर पर लाना चाहते हैं। और उसमें ये जो आज करीब साढ़े छह सौ साठ मेगावाट के तीन हमने जो आज यूनिट शुरू शुरू किए हैं, जो सुपर क्रिटिकल टेक्नोलॉजी से चलेंगे, ये एक नींव का पत्थर इसमें साबित होंगे। मैं फिर एक बार प्रधानमंत्री जी का आभार व्यक्त करता हूं कि इस भीम ऐप को और भीम आधार को लॉन्च करने के लिए आपने नागपुर को चुना, क्योंकि नागपुर आप जानते हैं डॉक्टर बाबा साहेब आम्बेडकर जी की भी कर्मभूमि रही है और वंचितों के लिए, दलितों के लिए, आदिवासियों के लिए, गरीबों के लिए इस प्रकार का ऐप शुरू करने के लिए, इस प्रकार का आधार, भीम आधार शुरू करने के लिए नागपुर से अच्छी जगह नहीं हो सकती थी। इसलिए नागपुर वासियों की ओर से, विदर्भ वासियों की ओर से, Maharashtra वासियों की ओर से आपका बहुत बहुत आभार व्यक्त करते हुए अपने शब्दों को विराम देता हूं। जय हिंद, जय भीम, जय भारत, जय Maharashtra.
बहुत बहुत आभार।